Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए Editorial Analysis में। हम एडिटोरियल का एनालिसिस तो करेंगे ही, उसके साथ दस नए वर्ड्स भी सीखेंगे और साथ में एक क्लोज टेस्ट और अंत में एक पैराजम्बल भी। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें करनी है और समय बहुत कम है हमारे पास, तो let us begin with the class today. क्या है हमारे पास आज पहला word? The first word we have today is torched. Torch का मतलब सबको मालूम है, टॉर्च मतलब लाइट है ना। अब हमारे पास अभी जो टॉर्च होता है उसमें एक लाइट है, लेकिन जो पुराने ज़माने में टॉर्च होता था उसमें लाइट तो नहीं था, तो हाथ में जो मशाल पकड़ते हैं उसको टॉर्च कहते थे। ठीक है, अब देखो यहाँ पे यहाँ पे टॉर्च दिया है, टॉर्च ईडी लगा है, मतलब ये वर्ब हो गया, एक्शन हो गई। अब मशाल से कौन सी एक्शन हो सकती है? आपके हाथ में मशाल है जिसमें आग लगी हुई है, उससे एक्शन क्या होगी? आग लगाई जा सकती है। ठीक है, तो टॉर्च्ड, ये जो वर्ब फॉर्म है टॉर्च का, उसका क्या मतलब होता है? आग लगाना। ठीक है, किसी चीज को जला देना बेसिकली। तो जला देना का मतलब क्या है? टॉर्च्ड। ठीक है, देखो सेंटेंस देखो, the protesters torched several buildings during the riot. Riot का मतलब क्या है? दंगा। जब दंगा हुआ तो जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्होंने क्या किया? सेवरल बिल्डिंग्स को टॉर्च किया। टॉर्च किया मतलब जला दिया, आग लगा दी उसमें। ठीक है, तो that is called torched. Meaning क्या होंगे, मीनिंग क्या होगा फिर इसका? टू सेट फायर, कहीं आग लगा देना, टू समथिंग डेलिबरेटली, जानबूझकर। सिनोनिम्स क्या होंगे? बर्न कर देना, इग्नाइट करना। इग्नाइट करना मतलब आग लगाना, उसकी शुरुआत, that is ignition. Set ablaze, ablaze मतलब फिर से आग लगाना। ठीक है, तो तीनों का मतलब बेसिकली आग लगाना ही है, क्योंकि टॉर्च का मतलब क्या है? किसी चीज को जला देना या आग लगाना कहीं पे। <clears throat> एंटोनिम क्या होंगे इसके? आग को बुझाना। अब बुझाने के लिए कौन सा वर्ड यूज करते हैं हम लोग, बताओ? फायर एक्सटिंग्विशर होता है, है ना। तो आग को बुझाना मतलब एक्सटिंग्विश करना, बुझा देना, या आग को दबा देना, that is डाउज्ड या पुट आउट। ठीक है, तो फायर को क्या क्या कर सकते हैं? अब आग लगी है तो उसको एक्सटिंग्विश कर सकते हो, या डाउज कर सकते हो, या फिर पुट आउट कर सकते हो। समझ गए? चलो समझ गए। फिर टॉर्च का मतलब क्या है? आग लगाना या जला देना किसी। चलो अब चलेंगे नेक्स्ट वर्ड पे। The next word we have is laureate. Laureate ये नया वर्ड है, दूसरा वर्ड है हमारे पास आज का। लॉरिएट का मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति जो किसी एक चीज में एक्सपर्ट हो और उसके लिए उसे अवार्ड दिया जा चुका हो।
एक ऐसा एक्सपर्ट व्यक्ति जिसे अवार्ड मिला हो किसी के लिए, सम्मान मिला हो किसी चीज़ के लिए, उसे हम क्या कहेंगे? लॉरिएट। ठीक है, देखो sentence, the Nobel laureate. Nobel laureate का मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको नोबेल प्राइज मिला है, है ना, तो नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है उसको, उसे हम नोबेल लॉरिएट कहेंगे। The Nobel laureate gave a speech on the importance of scientific research. Scientific research के महत्व पे उन्होंने स्पीच दिया। किसने? नोबेल लॉरिएट ने। लॉरिएट का मतलब ऐसा व्यक्ति जो जिसे सम्मान दिया गया हो नोबेल प्राइज का। चलो यहाँ पे मीनिंग देख लो सेंटेंस का क्या है। A person who is honoured with an award for outstanding achievement in a particular field. किसी भी क्षेत्र में किए गए काम के लिए जिसे सम्मानित किया गया हो उसे हम लोग लॉरिएट कहेंगे। ऐसा नहीं है कि नोबेल अवार्ड से जिसको मिला है सिर्फ उसे ही लॉरिएट कहते हैं, है ना, बाकी भी अवार्ड से सम्मानित किए गए होंगे उस उनको भी लॉरिएट ही कहते हैं। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? ऑनरी, ऑनरी माने जिसको ऑनर मिला हो वो हो गया ऑनरी, या अवार्डी जिसको अवार्ड मिला हो, या रिसिपिएंट। जब अवार्ड सेरेमनी होती है ना तो जिनको अवार्ड दिया जाता है उनको रिसिपिएंट कहते हैं, क्योंकि वो रिसीव कर रहे होते हैं अवार्ड, राइट। एंटोनिम्स क्या होंगे इस, इसके? एंटोनिम्स होंगे अननोन या अनरिकॉग्नाइज्ड, ऐसे व्यक्ति जिनकी कोई पहचान ही नहीं है, जिन्हें कोई जानता नहीं। सम्मान किसको दिया जाएगा? जिसको सब जानते हैं, या सम्मान देके लोगों को, लोग उनको जानने लगेंगे जब उनका सम्मान होगा तो, राइट। तो अपोजिट ऐसे व्यक्ति जो अननोन है या अनरिकॉग्नाइज्ड है। ठीक है, समझ गया लॉरिएट का मतलब क्लियर है? ऐसे व्यक्ति जिन्हें किसी पर्टिकुलर काम के लिए सम्मानित किया गया हो और वो अपने क्षेत्र में बहुत अच्छे हो। चलो नेक्स्ट वर्ड पे जाएंगे। Next word we have is stellar. कौन सा वर्ड है ना यहाँ? स्टेलर। स्टेलर परफॉर्मेंस, आपने अगर ऐसा सुना होगा कभी। स्टेलर का मतलब होता है एक्सीलेंट, एक्सेप्शनल, बेहतरीन, दैट इज कॉल्ड स्टेलर। ठीक, देखो sentence, her performance was stellar. Stellar performance यानी एक्सेप्शनल, बहुत ही बढ़िया। Earning her praise from critics, critics द्वारा भी उनकी प्रशंसा की गई। क्रिटिक्स का मतलब ऐसे लोग जो नुक्स निकालेंगे, दोष निकालेंगे, उन्हें हम क्रिटिक्स कहते हैं ना। तो उन्होंने भी उसकी प्रशंसा की, इतना बढ़िया परफॉर्मेंस था, स्टेलर परफॉर्मेंस। मीनिंग क्या होगा? एक्सेप्शनली गुड और आउटस्टैंडिंग। बहुत सिंपल सा मीनिंग है, आउटस्टैंडिंग, राइट। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? एक्सीलेंट, रिमार्केबल या आउटस्टैंडिंग। ये यहाँ पे भी हमने ऑलरेडी यूज कर रखा है। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? एक तो आपने एग्जाम दी और आपको एग्जाम में बहुत ही बढ़िया मार्क्स मिले, तो क्या आप क्या कहेंगे? स्टेलर परफॉर्मेंस था एग्जाम में। और अगर नहीं मिला, नहीं मिले अच्छे मार्क्स तो क्या कहेंगे फिर एग्जाम में कैसा परफॉर्मेंस था?
पुअर, राइट। तो पुअर हो सकता है या मीडियोकर। मीडियोकर मतलब एवरेज लेवल का, कोई खास नहीं, और एवरेज, ठीक है। तो ये हो गए उसके सिनोनिम्स। क्लियर? सिंपल सा वर्ड है बहुत, स्टेलर, एक्सेप्शनल। चलो next word, next word we have is inexorable. Inexorable का मतलब होता है ऐसी चीज जो होना तय है ना, कुछ भी अगर ऐसा हो कि जो होना ही है, जिसे आप रोक नहीं सकते, उसे आप इनएक्सोरेबल कहेंगे। आपको अगर याद होगा तो एक वर्ड हमने इससे पहले लिखा है इनएविटेबल। इनएविटेबल मतलब ऐसी चीज जो होनी ही है, जिसको आप रोक नहीं सकते ना, जिसका होना तय है, अटल है, दैट इज इनएक्सोरेबल। देखो sentence, the rise of technology seems inexorable, changing every aspect of our lives, है ना। टेक्नोलॉजी का बढ़ना ये इनएक्सोरेबल है, यानी ये ऐसा है कि जिसे आप रोक नहीं सकते, वो होना ही है, और ये आपके लाइफ्स की सारी एस्पेक्ट पे अपना असर डालेंगे, उसको चेंज करेंगे। देखो मीनिंग इसका, इम्पॉसिबल टू स्टॉप, ना, जिसको रोक नहीं सकते, इम्पॉसिबल टू स्टॉप और प्रिवेंट। रिलेंटलेस, रिलेंटलेस का मतलब क्या होता है? कंटिन्यूअस, चलता ही रहने वाला, है ना, जो रिलेंट नहीं करता। लेस का मतलब होता है नहीं, रिलेंट का मतलब होता है रुकना, तो जो नहीं रुकता दैट इज रिलेंटलेस। सिनोनिम्स, इसके सिनोनिम्स क्या होंगे इनएक्सोरेबल के? कंटिन्यूअस, एक तो वो हो सकता है जैसे रिलेंटलेस से अपन ने लिया वैसा ना, यहाँ पे रिलेंटलेस ऑलरेडी है, या फिर इम्पॉसिबल टू स्टॉप का मतलब ही अनस्टॉपेबल है, या एक वर्ड जो मैंने पहले बताया वो इनएविटेबल, ये इनएविटेबल हम वर्ड पहले देख चुके हैं, ठीक है। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? इसे आप रोक सकते हो, है ना, तो जल्दी खत्म हो जाएगा, या फ्लेक्सिबल, तो आपके हिसाब से चलेगा, आपको रोकना है रोक लो, ठीक है, या लीनियंट, ठीक है चलो चलने दो वाली केस, है ना, या यील्डिंग, यील्डिंग मतलब आपके हिसाब से आपने बोला चलो ये काम करो और उसने हाँ कह देना, दैट इज, समझ गए। तो जो आप रोक नहीं सकते, आपके कंट्रोल में नहीं है जो चीज, जिसे आप रोक नहीं सकते, उसे क्या कहेंगे हम? इनएक्सोरेबल, राइट। चले अगले वर्ड पे, चलो the next word we have is predicament. Predicament का मतलब होता है बहुत ही कठिन या गंभीर परिस्थिति, ऐसी परिस्थिति जो कैसी है, कठिन है या एकदम गंभीर है, तो ऐसी परिस्थिति को हम कहेंगे प्रेडिकेमेंट। तो it is a condition which is poor और विच इज डिफिकल्ट। देखो sentence, he found himself in a financial predicament after losing his job.
जॉब लूज करने के बाद उसने उसने खुद को किस सिचुएशन में पाया? फाइनेंशियल प्रेडिकेमेंट। फाइनेंशियल प्रेडिकेमेंट मतलब जैसे मैंने कहा कठिन परिस्थिति में, है ना, या गंभीर परिस्थिति में। तो फाइनेंशियली उसने खुद को कठिन परिस्थिति में पाया, एक मुश्किल डिफिकल्ट सिचुएशन में। मतलब क्या होगा इसका? अ डिफिकल्ट और अनप्लीजेंट सिचुएशन, एक ऐसी सिचुएशन जो क्या है, डिफिकल्ट है या फिर अनप्लीजेंट है, आपको पसंद ना आने वाली। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? डायलेमा। देखो डाई मतलब दो ना, डायलेमा का मतलब होता है दुविधा, करूँ कि नहीं करूँ, कैसे होगा, क्या होगा, ये डायलेमा हो गया, दुविधा, है ना। क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब होता है a situation, a difficult kind of a situation is called crisis, कि जिससे आपको कठिन परिस्थिति जिससे आपको बाहर निकलना है वो क्राइसिस हो गई। या कॉन्डरी, कॉन्डरी का भी मतलब वही होता है, एक पुअर कंडीशन या अ डिफिकल्ट सिचुएशन, स्पेशली ऐसी सिचुएशन जिससे बाहर आना बहुत uh, मुश्किल होता है, दैट इज कॉन्डरी। ठीक है, चलो एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? कठिन परिस्थिति के एंटोनिम्स क्या होंगे? ऐस आसान परिस्थिति या जिससे आप झट से निकल जाओ, या फिर सोल्यूशन ना, उससे निकलने के लिए रास्ता, रिजोल्यूशन या एडवांटेज। समझ गए? तो प्रेडिकेमेंट का मतलब समझ गए? What is predicament then? Predicament का मतलब होता है कठिन परिस्थिति, गंभीर परिस्थिति, दैट इज प्रेडिकेमेंट। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे। Next word is punitive. Punitive, अब पनिटिव ये जो वर्ड है ना, ये अपने बहुत प्यारे वर्ड से आया हुआ है। कौन सा वर्ड? पनिशमेंट, है ना। ऐसी सिचुएशन या ऐसी चीज जिसके जिससे आपको पनिशमेंट दी है, ऐसे लगता है, वो चीज पनिटिव हो गई। पनिशमेंट, देखो इसमें क्या लगा है, एम ई एन टी लगा है, मतलब ये नाउन हो गया, और इसमें आई वी ई लगा है, मतलब ये एडजेक्टिव हो गया। ठीक है, तो एक ही वर्ड का ये नाउन फॉर्म है, ये एडजेक्टिव फॉर्म है। फॉर एग्जाम्पल, <clears throat> मैंने अगर आपको किसी चीज के लिए पनिशमेंट दे दी, ठीक है, तो आप, मैंने जो एक्शन ली है उस एक्शन को बोलेंगे sir you gave us punishment, ऐसा बोल सकते हैं। या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि sir your action was punitive, आपने जो एक्शन ली उसकी वजह से हमें पनिशमेंट मिली। तो आपकी एक्शंस कैसी थी? वो पनिटिव थी, है ना, जिससे हमें पनिशमेंट मिली, वो एक्शन कैसी हो गई फिर? कैसी, कैसे का सवाल पूछो तो आपको एडजेक्टिव एडवर्ब मिलते हैं हमें, है ना। तो वो प-, वो एक्शंस कैसी थी? पनिटिव एक्शंस थी। तो पनिटिव का मतलब क्या होता है? ऐसी एक्शन जिससे पनिशमेंट मिले या पनिशमेंट जैसा लगे। देखो sentence, the company faced punitive measures for violating safety regulations.
सेफ्टी रेगुलेशंस को उन्होंने फ्लाउट किया, मतलब उनको तोड़ा, तो उसके तोड़ने के लिए उनके अगेंस्ट मेजर्स लिए गए, एक्शंस लिए गए। वो एक्शंस कैसे थे? पनिटिव थे। पनिटिव थे मतलब जिससे उनको पनिश किया जा सके। तो actions which are used for giving punishment are punitive actions. Clear? चलो देखो मीनिंग क्या है इसका, इन्फ्लिक्टिंग और इंटेंडेड एज पनिशमेंट, जिससे पनिशमेंट क्या हो, इन्फ्लिक्ट हो। इन्फ्लिक्ट वर्ड देखा है ना अपन ने, इन्फ्लिक्ट, अफ्लिक्ट, ये दोनों वर्ड देखे। इन्फ्लिक्ट मतलब आघात करना, तो पनिशमेंट से आघात करना, दैट इज पनिटिव। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? डिसिप्लिनरी, पनिटिव एक्शन लेंगे तो वो डिसिप्लिन करने के लिए लेंगे। पीनल एक्शन है ना, किसी को पीनलाइज करने के लिए, पेनल्टी लगाने के लिए। पीनल से वर्ड बना है पेनल्टी, पीनलाइज है ना। फिर रिट्रीब्यूटिव, रिट्रीब्यूटिव मतलब उसको सही कराने के लिए, किसी को दुरुस्त कराने के लिए, दैट इज रेट्रीब्यूशन। ठीक, चलो एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? अब एक व्यक्ति है जो आप बार बार पनिशमेंट देते जा रहा है, उसको बोलेंगे अपन ये यार ये पनिटिव एक्शंस लेता है। कोई व्यक्ति ऐसा होगा नहीं बोलेगा नहीं चलो छोड़ो ठीक है, हाँ अगली बार से नहीं होना चाहिए, तो व्यक्ति आपको छोड़ देगा। तो क्या कहेंगे हम? लीनियंट है। वो व्यक्ति कैसा है? लीनियंट है, फ्लेक्सिबल है थोड़ा, हाँ चलो ठीक है अगली बार से नहीं होना चाहिए, बस बोल दिया छोड़ दिया। फॉरगिविंग है, माफ कर देने वाला, ठीक है। या रिहेबिलिटेटिव है, रिहेबिलिटेशन का चांस देने वाला, यानी जो गलती हो गई उससे उबरने के लिए आपको चांस देने वाला, दैट इज रिहेबिलिटेटिव। समझ गए? पनिटिव का मतलब समझ गए? ऐसी एक्शंस जिससे क्या हो, पनिशमेंट हो या पनिशमेंट दी जाए, दैट इज पनिटिव। चले नेक्स्ट वर्ड पे। चलो the next word we have is pernicious. Pernicious, pernicious मतलब something which is very harmful, ऐसी चीज जिसके बहुत हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं, दैट इज परनीशियस। देखो, <clears throat> the spread of misinformation had a pernicious impact on public opinion. Misinformation की स्प्रेड होने की वजह से लोगों के ओपिनियन पे कैसा इम्पैक्ट हुआ? हार्मफुल इम्पैक्ट हुआ, बहुत हार्मफुल, ठीक है, यानी परनीशियस इम्पैक्ट हुआ। देखो परनीशियस का मीनिंग क्या है? Having a harmful effect specially in a gradual और सटल वे। यानी हार्मफुल तो है लेकिन ऐसी सिस्टम से हार्मफुल है जहां पे वो डायरेक्टली सामने दिखे नहीं। मतलब अगर सोच पे परिणाम हो रहा है किसी के तो वो दिख रहा नहीं होता। कहीं पे अगर बॉम्ब गिर जाए सीधा तो उसका हार्मफुल इफेक्ट दिखता है, लेकिन जो आपकी सोच पे हो रहा इम्पैक्ट है वो दिखेगा नहीं, बराबर, कि आप अंदर क्या सोच रहे हो। और ऐसे इफेक्ट को हम कहेंगे पर क्या परनीशियस इफेक्ट, मतलब ऐसा इफेक्ट जो हार्मफुल तो है बट वो सटल वे में है, धीरे धीरे अपना काम कर रहा है, दिख रहा नहीं है सीधा।
सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? हार्मफुल, डैमेजिंग या डिस्ट्रक्टिव। ठीक है, हार्मफुल, डैमेजिंग या तीनों बहुत सिंपल से वर्ड है। ये उसका एंटोनिम्स क्या होंगे अभी, जिसके आपको फायदा हो, हार्मफुल नहीं हो ऐसी चीज को क्या बोलेंगे? हार्मलेस है, है ना। जिससे चीज ठीक हो वो हीलिंग है। हील का मतलब क्या है? जख्मों का भरना, दैट इज हीलिंग, ठीक होना। और तीसरा वर्ड कौन सा है? बेनिफिशियल। बेनिफिशियल यानी जिससे आपको फायदा हो। हार्मफुल है मतलब उससे क्या होगा? नुकसान होगा। एंटोनिम फायदा होगा, तो फायदा मतलब बेनिफिशियल। समझ गए? सिंपल। चले अगले वर्ड पे चलो। The next word we have is notion. Notion का मतलब होता है मान्यता या समझ, है ना, कि एक नोशन है मतलब there is a there is an idea और वहाँ एक मान्यता है, एक समझ है कि ऐसा ऐसा होता है, उसे हम नोशन कहेंगे। देखो sentence, the notion that hard work guarantees success is often over simplified. ये मान्यता है। कौन सी मान्यता है? कि हार्ड वर्क से सक्सेस मिलता है, ये एक मान्यता है। ये ठीक भी है, गलत कुछ नहीं है, पर इसको ओवर सिंप्लीफाई किया जाता है। ओवर सिंप्लीफाई मतलब इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आपको बाकी कुछ चीज़ चाहिए ही नहीं, साइड में लगती है काफ़ी सारी चीज़ें और भी लगती है, लेकिन उसमें हार्डवर्क एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो सिर्फ हार्डवर्क से सक्सेस मिल जाएगा, ये चीज़ ज़रा ज़्यादा ओवर सिंप्लीफाइड है। तो हार्डवर्क से सक्सेस मिलता है, ये क्या है? This is a notion. Notion मतलब ये एक मान्यता है। ठीक है, देखो मीनिंग क्या, अ बिलीफ और आइडिया अबाउट समथिंग के बारे में एक सोच या विचार या मान्यता। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? कंसेप्ट, बिलीफ या आइडिया। तो बिलीफ और आइडिया तो हम पहले देख चुके, साथ में और एक वर्ड आ गया अभी, कौन सा? एक कंसेप्ट है। एंटोनिम क्या होंगे इसके? अब concepts may not be actually true always, ठीक है, तो इसलिए इसका एंटोनिम क्या दिया? फैक्ट, रियलिटी या ट्रूथ। ठीक है, मान्यताएं को, मान्यताओं को हमेशा आधार रहेगा ही ऐसा कुछ नहीं है, निराधार चीज़ों के लिए भी मान्यताएं होती है, इसलिए यहाँ पे एंटोनिम उसका क्या दिया है? फैक्ट, रियलिटी या ट्रूथ, जिसको आधार है, ठीक है, जिसको कुछ बेस है। चलो क्लियर। फिर नोशन मतलब समझ गया? नोशन का मतलब होता है मान्यता या लोगों का मानना। क्रॉनिक, क्रॉनिक, क्रॉनिक मतलब क्या पता है? क्रॉनिक डिजीज, ये बताया भी है मैंने आपको एडिटोरियल में, बहुत बार वर्ड आया है क्रॉनिक। क्रॉनिक का मतलब होता है ऐसी चीज जो एक बार हो गई तो वो हो गई, उसको सोल्यूशन नहीं है, लॉन्ग टर्म है, कंटिन्यूअस है, लॉन्ग टर्म है, दैट इज क्रॉनिक। और asthma is a chronic disease, कि अस्थमा अगर एक बार हो गया तो हो गया, उसको फिर सोल्यूशन नहीं है, it's a it is a chronic disease, हमेशा के लिए लॉन्ग टर्म है।
देखो sentence, she suffered from chronic back pain. Chronic मतलब continuous back pain, long term के लिए बैक पेन था, दैट रिक्वायर्ड रेगुलर ट्रीटमेंट। ठीक, देखो मीनिंग इसका, persisting for a long time और कॉन्स्टेंटली रिकरिंग, तो बहुत दिन तक चलने वाला या रेगुलरली आने वाला। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? परसिस्टेंट। परसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? चलते रहेगा, वो रुकता नहीं है, कंटिन्यूअस है, ठीक है, या लॉन्ग लास्टिंग या ऑन गोइंग। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? एक्यूट। एक्यूट मतलब बहुत थोड़ी देर के लिए, एक्यूट या टेम्पररी, थोड़ी देर के लिए, शॉर्ट लिव्ड। ठीक है, क्लियर। बहुत इजी सा वर्ड है क्रॉनिक। क्रॉनिक मतलब समथिंग विच लास्ट लॉन्ग, बहुत देर के लिए। चलो next word, and I think the final word for today, the word is jitters. Jitters का मतलब होता है नर्वसनेस, जिटर्स फील करना, यानी ऐसा लगता है ना, ऐसा ऐसा बस ऐसा लगता है कि हाथ पैर कांप रहे, तो वो होती है नर्वसनेस। आप, आपको एंग्शियस फील होता है, बहुत एंग्जाइटी लगती है, तो नर्वसनेस की फीलिंग या एंग्जाइटी की फीलिंग, उसको हम जिटर्स कहते हैं, जिटर्स। ठीक है, देखो सेंटेंस आपको ध्यान में आएगा, ही हैड दी जिटर्स, तो जिटर्स आए before going on the stage for his big performance. Stage पे जाने से पहले की जो फीलिंग होती है ना, आप सारे सब आपकी तरफ देख रहे हैं और आप स्टेज पे चढ़ रहे हो, तो वो टाइम पे जो फीलिंग होती है वो होती है जिटर्स वाली, नर्वसनेस, जहाँ पे एक्साइटमेंट भी है और फियर भी है, that is nervousness, anxiety, that is jitters. देखो meaning, a feeling of nervousness और एंग्जाइटी। सिनोनिम्स क्या होंगे? नर्वसनेस, एंग्जाइटी या अनईजीनेस। ठीक है, बहुत ईजी, रिलैक्स्ड नहीं फील करना, यानी जिटर्स आ रहे, जिटर्स आ रहे मतलब <clears throat> नर्वसनेस है। एंटोनिम क्या होंगे इसके फिर? रिलैक्स्ड, काम, कॉन्फिडेंस, है ना, रिलैक्सेशन दिया है यहाँ, तो रिलैक्स रहना, काम रहना, कॉन्फिडेंट फील करना कि नहीं कुछ नहीं होता यार, सही है सब, दैट इज कॉन्फिडेंस। ठीक है, चलो यहाँ तक क्लियर है, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? आई थिंक ये भी वर्ड एकदम क्लियर हो गया होगा, जिटर्स। इन दस वर्ड्स पे जो अभी तक हमने देखे उस पे एक क्लोज टेस्ट अभी है आपके लिए। आपको क्या करना है, पहले उस क्लोज टेस्ट का स्क्रीनशॉट लेना है और उसके आंसर्स कमेंट बॉक्स में देने हैं। ठीक है, चलो, तो this is the cloze test for you, और नीचे ऑप्शंस है, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
ठीक है, डन। तो इस क्लोज टेस्ट के आंसर्स आपको कहाँ देने हैं? कमेंट बॉक्स में देने हैं। यही दस वर्ड जो हमने अभी देखे ये ऑप्शंस में आपको यहाँ दिए हैं, इसको आपको सॉल्व करना है। ठीक, चलो let us now move on to the main part, the editorial. तो ये है आज का editorial, weather gods on mission Mausam. सरकार ने जो मिशन मौसम लॉन्च किया है उस पर ये एडिटोरियल है। ठीक है, तो अभी आपको क्या करना है, पहले इसको पढ़ना है, फिर हम इसको डिस्कस करेंगे। रीड द फर्स्ट पार्ट, चलो पढ़ो। चलो डन, पढ़ लिया। देखो क्या दिया हुआ है अभी इसमें। देखो क्या दिया है, वेदर गॉड्स ऑन मिशन मौसम। सरकार ने जो मिशन मौसम लॉन्च किया उस पर एडिटोरियल। देखो क्या दिया है। Earlier this week union cabinet cleared 2000 crore rupees mission Mausam. 2000 crore का ये मिशन मौसम है जो कैबिनेट ने क्लियर किया है, which primarily involves a major upgrade of instruments used by organizations such as the Indian Meteorological Department, the National Center for Medium Range Weather Forecasting and the Indian Institute of Tropical Meteorology IITM। है ना। क्या मेन ऑब्जेक्टिव है इसका कि ये जो तीन ऑर्गेनाइजेशंस है, इन तीन ऑर्गेनाइजेशंस में जो वेदर का जजमेंट लेने के लिए, वेदर के फोरकास्टिंग के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं उसको क्या करना है, उसको अपग्रेड करना है, है ना। वो अभी पुराने हो गए, उनमें वहाँ नए इंस्ट्रूमेंट्स लगाने हैं।
These are the organizations that form the backbone of India's weather and climatic forecasting system on multiple time scales. यही मेन तीन ऑर्गेनाइजेशंस है जो हमारी वेदर और जो फॉरकास्टिंग सिस्टम होती है उसका बैकबोन है। बैकबोन होना मतलब क्या कि उसका आधार है, है ना? उसकी रीढ़ की हड्डी है, ठीक है। In the first tranche of the mission until 2026, the Ministry of Earth Science MOES, the nodal body for executing the exercise, hopes to procure and install up to 60 weather radars, 50 wind profiles and 50 radiosondes. अभी देखो क्या बोला है। अब तो क्या मिशन मौसम में क्या करना है, हमें सारे इंस्ट्रूमेंट्स को अपग्रेड कराना है जो हमारी तीन मेजर ऑर्गेनाइजेशंस यूज करती है, ठीक है। इसमें क्या होने वाला है, पहला जो ट्रांच आएगा, पहला ट्रांच मतलब पहला हिस्सा <clears throat> या फर्स्ट पार्ट, पहला पार्ट कब तक चलेगा, ये 2026 तक चलेगा। ये यहाँ तक क्या करना है, 2026 तक जो इसको एग्जीक्यूट करने वाली बॉडी है, कैबिनेट ने क्लियर कर दिया, पर इसको कौन मैनेज करेगा, कौन रन करेगा, तो इसको जो मैनेज करेगी वो कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस, है ना। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ये नोडल बॉडी है। नोडल बॉडी का मतलब क्या होता है, ऐसी बॉडी कि जो सेंटर में होती है और उसके इर्द गिर्द बाकी सारी चीज़ें चलती है, तो वो हो गई नोडल बॉडी। तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस इसको सारा मैनेज करेगी नोडल बॉडी की तरह। और <clears throat> पहले हिस्से में यानी फर्स्ट पार्ट में 2026 तक क्या क्या करना है, इनको इनको प्रोक्योर करना है। प्रोक्योर का मतलब होता है खरीदना, किसी चीज़ को खरीदना या किसी चीज़ को लाना, that is procure. And install, install का तो मतलब आपको मालूम है, कहीं पे रखना और उसको कार्यान्वित करना, दैट इज इंस्टॉल। क्या क्या करना है, 60 वेदर रडार्स, 60 वेदर रडार्स लगाने हैं नए, 15 विंड प्रोफाइलर्स नए लगाने हैं और 15 रेडियो सॉन्ड्स अलग लगाने हैं। तो ये तो मेजर तीन टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स हो गए, ठीक है। These are instruments that give regular updates on the changing parameters of wind speeds, atmospheric pressure, humidity and the temperature at various elevations of the atmosphere. अब एटमॉस्फेयर अलग-अलग एलिवेशंस पे, एटमॉस्फेयर के अलग-अलग एलिवेशंस पे, देखो ज़मीन पे कुछ लगे हुए हैं, कुछ ऊपर लगे हुए हैं और एटमॉस्फेयर में, है ना। तो इन सब ये सारे अलग-अलग लेवल्स पे जाके हमको जितने भी चेंजेस हो रहे हैं के अपडेट्स देने वाले ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं। कौन सी कौन सी चीज़ों के अपडेट देते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर, ठीक है, और साथ में विंड स्पीड्स। तो इन चार चीज़ों के हमें अपडेट्स मिलते हैं, ठीक है, एट वेरियस एलिवेशन, सिर्फ ग्राउंड लेवल पे ही नहीं, अलग अलग लेवल पे, ठीक है। Had this been Had this been all that the mission was about, it would not have been too different from the National Monsoon Mission launched in 2012. अगर इतना ही करना होता, इतना ही मतलब सिर्फ नए इंस्ट्रूमेंट्स लेना, इतना ही अगर इसका ऑब्जेक्टिव होता कि सिर्फ ये चीज़ों का अपग्रेड कराना, यही अगर ऑब्जेक्टिव होता तो ये 2012 में जो नेशनल मानसून मिशन सरकार ने लॉन्च किया था उससे कुछ खास अलग नहीं होता। ये भी वैसा ही होता। 2012 में क्या हुआ था, नेशनल मानसून मिशन लॉन्च किया था और उसके अंडर भी क्या हुआ, ऐसे ही हमने जो हमारे रडार्स है, विंड प्रोफाइलर्स है, इन सारी चीज़ों को अपग्रेड किया था, बस इतना ही किया था। तो ये कह रहे हैं अभी कि इतना ही अगर है तो ये फिर उससे कुछ अलग नहीं है, पर इस बार मिशन मौसम में कुछ ज़्यादा है। अब वो क्या है हम देखेंगे। The crux of that exercise was to evolve a new approach to forecasting the monsoon by developing weather models that relied on intensive computing. उसका क्रक्स कहाँ है, यानी सबसे मेन पार्ट, सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा क्या है, क्रक्स। क्रक्स का मतलब है सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा। सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा क्या है कि हमें कुछ इवॉल्व करना है। क्या इवॉल्व करना है? एक नई सिस्टम इवॉल्व करनी है, a new approach to forecasting. Forecast यानी अंदाजा लगाना, है ना। क्या अंदाजा लगाना? कि मॉनसून का अंदाजा लगाना by developing weather models that relied on intensive computing. सिर्फ नए उपकरण लगाने से कुछ नहीं होगा, तो हमें इंटेंसिव कंप्यूटिंग, अब हमारे पास टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर्स के द्वारा हम <clears throat> बहुत सीरियस लेवल की कंप्यूटिंग करके अलग अलग तरह से मॉडल बना सकते हैं और वो मॉडल से हमको अंदाज लगेगा कि हमारी मॉडल से हम फोरकास्ट कर पाएंगे कि वेदर कैसा होगा। ठीक है, तो ये उसका मेन क्रक्स है। चलो अब चलेंगे सेकेंड पार्ट पे। Go through the second part quickly and then we will discuss it. पढ़ो इसको।
चलो पढ़ लिया। हाँ, क्या दिया है अभी इस पार्ट में? Thanks to this India has an umbrella weather model, है ना। अब हमारे पास एक अम्ब्रेला वेदर मॉडल है, वो जो 2012 में जो हुआ था उसका क्रक्स बताया अभी हमने लास्ट पैरा में, ठीक। तो उसकी बदौलत अभी हमारे पास क्या है, अभी हमारे पास एक अम्ब्रेला वेदर मॉडल है that can be tweaked to generate forecast on multiple time scales. उसे हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास जो अलग अलग मॉडल, एक अम्ब्रेला मॉडल है यानी एक ऐसा मॉडल जिसको हम अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। ट्वीक करना, ट्वीक करना मतलब किसी चीज में थोड़ा सा ऐसा चेंज करना, दैट इज कॉल्ड ट्वीकिंग। थोड़ा सा चेंज, कोई चीज को थोड़ा सा चेंज करके आप दूसरी और चीज के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अलग अलग टाइम स्केल्स पे हम उसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पे टाइम स्केल्स का मतलब क्या है, देखो डैश दिया ना, मतलब उसके आगे वो बताया गया है कैसे, from daily to seasonal monsoon predictions. अब वो <clears throat> नेशनल मानसून मिशन में ये चीज सिर्फ मानसून के लिए की गई थी तब, पर एक मॉडल तो बन गया और वो अम्ब्रेला मॉडल था। अब उसमें थोड़े थोड़े चेंजेस करके हम उसको अलग अलग लेवल पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे डेली लेवल पे कैसे बारिश का फोरकास्ट करेंगे, सीजनल फोरकास्टिंग कैसे होगी, ये सारा उससे चेंज पता चल जाता है। Beyond the monsoon such a model could be customized for heat waves, cold waves and local forecasts also. मतलब ये जैसे पहले कहा हम नेशनल मानसून मिशन था, तो सिर्फ मानसून के लिए ही नहीं, यही मॉडल्स हम बाकी चीज़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे हीट वेव आ गई, तो उसको भी थोड़ा सा चेंज अगर मॉडल को कर दिया और हीट वेव पे अप्लाई किया तो हम हीट वेव के बारे में भी जान सकते हैं कि वो कहाँ से कहाँ जाएगी, कौन से एरिया में जाएगी, ये सारा देख सकते हैं। साथ में क्या हो सकता है, हम और कोल्ड वेव्स के बारे में, शीत लहर अगर आती है तो गर्मी की लहर जैसे जान सकते हैं, वैसे शीत लहर की भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इतना ही नहीं तो लोकल लेवल पे जो वेदर के फोरकास्ट है उसे भी हम लोग इससे जान सकते हैं। Making weather forecast more accurate and improving precision. Precision का मतलब है कि एक्यूरेसी, डिटेल लेवल पे कितना डिटेल जा सकते हैं वो, is a never ending iteration, है ना। वेदर फोरकास्ट को ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेट बनाना, ज़्यादा से ज़्यादा प्रिसाइज बनाना, ये ये तो चलता ही रहेगा। हम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट और hundred percent precise weather forecast नहीं कर पाएंगे, वो प्रोसेस कंटिन्यूअस रहेगी। तो that is a never ending iteration. Iteration का मतलब है रिपीट करना, कंटिन्यूअस चलते रहेगी, रिपीट मोड में वो चलते रहेगा। ये तो करना ही पड़ेगा हमको, एक्यूरेट और प्रिसाइज उसको बनाना पड़ेगा। But mission Mausam seeks to open more vistas. क्या बोला यहाँ पे, लेकिन मिशन मौसम क्या कर रहा है, it seeks to open more vistas. Seeks to open more vistas का मतलब ये और ज़्यादा ऑप्शंस हमारे लिए ओपन कर रहा है, ठीक है, और ज़्यादा चीज़ें अभी हम कर पाएंगे, इससे क्या क्या कर पाएंगे अब देखने पड़ेंगे। विस्टास का विस्टास का मतलब होता है एवेन्यूज, एवेन्यूज यानी और रास्ते खुलेंगे हमारे लिए। सिर्फ वेदर फोरकास्टिंग ही नहीं, शायद वेदर में और चेंजेस लाने की भी सिस्टम इसमें है। देखेंगे क्या है। Instead of being a slave, slave का मतलब पता है ना, नौकर। Instead of being a slave to weather, humankind tries to control it. अब हमें यानी मिशन मौसम में जो सोच है उसके बारे में क्या बोला है कि अब हम वेदर के हिसाब से नहीं चलेंगे, हमारे हिसाब से वेदर को बदलेंगे, हमारे हिसाब से वेदर को एडजस्ट करेंगे। One of the proposals associated with the new mission is to set up a cloud simulation chamber at the IITM, है ना। IITM में क्या करना है, एक क्या प्रपोजल है कि एक क्लाउड सिमुलेशन चेंबर बनाएंगे, एक ऐसा ऐसा ऑफिस या ऐसा सिस्टम जहाँ पे क्लाउड्स का सिमुलेशन होगा। सिमुलेशन का मतलब क्या होता है पता है? सिमुलेशन सिमुलेशन मतलब ऐसी ही जैसे नेचुरली कोई चीज़ बाहर होती है उसी का एक मॉडल यहाँ तैयार करना, एग्जैक्टली वैसे ही जैसे <clears throat> फ्लाइट सिमुलेटर होता है। समझो आपको पायलट बनना है तो पहले ही दिन आप प्लेन में थोड़ी बैठ के वो उड़ाएंगे, ज़मीन पे एक ऐसा सिमुलेटर बनाया जाएगा जिसमें बिल्कुल ऐसा लगेगा कि आप फ्लाइट में वो प्लेन उड़ा रहे हो, तो वो सिमुलेटर हो गया। यानी एग्जैक्टली वैसा ही दूसरा मॉडल बनाना, that is simulation.
तो ये कहाँ बनेगा? आई आई टी एम में बनेगा, which will help model rain clouds. देखो इससे क्या बनेगा, एक मॉडल बनेगा किसका? रेन क्लाउड्स का। They would then test various weather interventions. तो देखो क्या दिया है, डबल कोट्स में दिया है, डबल कोट्स। इसके बाद क्या होगा, वेरियस वेदर इंटरवेंशंस को टेस्ट करेंगे। मतलब क्या करेंगे, such as seeding clouds and tweaking them to control the rainfall from them. देखो अभी ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्या बोला है मिशन मौसम में और क्या सोच रहे हैं सरकार करने का, कि क्लाउड, पहले क्लाउड्स आइडेंटिफाई करेंगे, है ना, एक मॉडल तैयार करेंगे जिसको क्लाउड्स को समझा जाएगा। उसके बाद फिर अगर काम के क्लाउड्स है तो उसे सीडिंग की जाएगी क्लाउड्स की। क्लाउड की सीडिंग करना मतलब क्लाउड, ये तो पुरानी चीज़ है, क्लाउड सीडिंग मतलब क्लाउड्स में ऐसे केमिकल्स डालना जिससे क्लाउड्स में से बारिश होने लगती है नीचे। तो जहाँ पे ड्रॉट है वहाँ से अगर क्लाउड गुजर रहा है और वहाँ सीडिंग कर दी तो नीचे बारिश हो जाती है। या ट्वीकिंग देम, ट्वीकिंग का वर्ड हमने पहले देखा, ट्वीकिंग देम मतलब उसमें थोड़ा सा कुछ तो चेंज करना क्लाउड्स में, ट्वीकिंग देम क्लाउड्स में चेंज करना, to control the rainfall from them. कि एक एरिया से क्लाउड जा रहा है उसमें आप कुछ तो भी क्लाउड में ऐसा डाल दो कि जिससे आपको पता, जिससे आप क्लाउड के रेनफॉल को कंट्रोल कर सकते हो, है ना। मतलब उससे बारिश हो रही है, अब एक एरिया में ऑलरेडी बाढ़ आ चुकी है, वहाँ पे और बारिश की ज़रूरत नहीं है, ऐसे टाइम पे आप क्लाउड में ऐसे चेंजेस कर सको कि उससे बारिश ना हो और वो ऐसे एरिया में जाके बरसे जहाँ पे पानी की ज़रूरत ज़्यादा है। ये सारी चीज़ पे अभी काम होने वाला है। There are also plans to control lightning. बिजली जो गिरती है ना, वो लाइटनिंग यानी बिजली गिरना, ये बिजली गिरने को भी कंट्रोल करने की बात इसमें हो रही है। As statistics reveal, lightning strikes are the number one cause of nature propelled deaths. Natural जो कॉज होता है कोई जिससे डेथ होती है, उसका सबसे बड़ा कारण हमारे यहाँ पे, हमारे देश में लाइटनिंग है। लाइटनिंग इससे ज़्यादा above floods and landslides in India. पहाड़ से जितने लोगों की मौतें नहीं होती या लैंडस्लाइड से जितनी लोगों की मौतें नहीं होती, हमारे यहाँ पे उतनी मौतें बिजली गिरने से होती। तो बिजली को कैसे कंट्रोल किया जाए ताकि वो बादलों में से ज़मीन पे आए ही नहीं, इसका प्रयास अभी सरकार करेगी। While there are multiple socio-economic factors as to why this is so, meteorologists say they hope one day to be able to tweak, मतलब चेंज करना, the electrical characteristics of the cloud so that there are fewer lightning strikes and that lethally हाँ, strikes that lethally traverse from sky to ground. लेकिन साइंटिस्ट को ये भरोसा है कि हम क्लाउड्स की इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को ऐसा बदल सकेंगे कि जो जो बिजली हमारी ज़मीन पे आके गिरती है बादलों से, वो बिजली लीदल ना हो, यानी बहुत ज़्यादा घातक ना हो कि जिससे किसी की जान जाए। ट्रैवर्स, ट्रैवर्स मतलब travel from sky to land, from sky to ground, समझ गए? तो अब हम लाइटनिंग, बिजली को भी कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं, देखो कितना बढ़िया है। ठीक है, चले नेक्स्ट पार्ट पे चलो। Now go through the last part quickly, then we will discuss it. ठीक है, पढ़ लिया? चलो लास्ट पार्ट है छोटा सा। क्या दिया है? While experiments have been done in other countries, there is while experiments have been done in other countries, there is much uncertainty on its feasibility. Investing in fundamental research in the atmospheric science is a welcome move. बाकी कंट्रीज में इस पे रिसर्च हो हो चुकी है, लेकिन जो अनसर्टेनिटी है, है ना, उसमें अनसर्टेनिटी है उसकी फिजिबिलिटी में। फिजिबिलिटी का मतलब होता है कोई चीज़ होगी कि नहीं होगी, इसमें अभी निश्चित कुछ बता नहीं बताया नहीं जा सकता, तो उसमें अनिश्चितताएं अभी भी है, ये कोई प्रूवन अभी बहुत टेक्नोलॉजी नहीं है। ठीक है, फिर भी investing in fundamental research in the atmospheric science is a welcome move. लेकिन हम इन चीज़ों में इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम रिसर्च में इन्वेस्ट कर रहे हैं। हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है सबसे बड़ा, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में बहुत पीछे रह जाते हैं हमेशा, है ना। तो हम आर एन डी में इन्वेस्ट कर रहे हैं कि हम खुद कुछ नया ढूंढ के निकालेंगे, इस पे हम प्लान कर रहे हैं, which is a welcome move. Welcome move का मतलब is good. The complexities posed by climate change suggest that multiple fronts may have to be opened to mitigate the effects of greenhouse gas emissions.
अभी हमारे पास जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ आ रही है क्लाइमेट चेंज होने की वजह से, जो कॉम्प्लेक्सिटीज़, कॉम्प्लेक्सिटीज़ मतलब डिफिकल्टीज जो बढ़ रही है, उससे हमें मल्टीपल फ्रंट्स पे, मल्टीपल फ्रंट्स यानी बहुत सारी बॉर्डर्स पे एक साथ लड़ाइयाँ लड़नी है, है ना। बहुत सारी बॉर्डर्स पे इन द सेंस हमें एक्चुअली लड़ाई थोड़ी लड़नी है, पर हमें बहुत सारी चीज़ों को एट ए टाइम मैनेज करना है। तो we will have to manage them at multiple fronts to be open to mitigate. Mitigate मतलब उसका इफेक्ट कम कर सके, रोक सके। इसका effect green house gas emission का। While weather modification may not be a panacea, weather modification ये भले ही एक पैनेशिया ना हो, पैनेशिया का मतलब होता है हर बीमारी की एक दवा, यानी फाइनल सॉल्यूशन समझ लो। तो भले ही ये ऐसी दवा नहीं है कि आपको सारे प्रॉब्लम पे काम आ जाएगी, वेदर मॉडिफिकेशन की जो बात कर रहे हैं, पर it will not hurt to wholesomely understand it. पर वेदर मॉडिफिकेशन को पूरी तरह से समझ लेना, इससे तो कोई नुकसान नहीं होने वाला। तो ये बिल्कुल करके देखना चाहिए सरकार ने। This is what the author is saying. समझ गए यहाँ तक क्लियर? चलो अब क्या है, अब आपके लिए कुछ क्वेश्चंस है जिसके आंसर्स आपको देने, ठीक है। तो the first question is which of the following natural causes is responsible for maximum human deaths in India. ठीक। Second question is which of the following instruments are not included in the first tranche. कौन से इंस्ट्रूमेंट्स फर्स्ट ट्रांच में इंक्लूडेड नहीं है, ये आपको बताना है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन इज, एक वर्ड दिया है आपको आइटरेशन। आइटरेशन का आपको सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड यहां से ढूंढना है, ठीक। चलो next, what is the meaning of the phrase in the bold to open more vistas. इसका सिमिलर मीनिंग का ऑप्शन कौन सा है ये आपको चूज करना है। और लास्ट क्वेश्चन जो है वो है which of the weather interventions is not on radar of the mission Mausam. Mission Mausam में कौन सा ऐसा वेदर इंटरवेंशन की बात की गई है जो आ, ऐसा कौन सा नहीं की गई है, जिनकी बात नहीं की गई है, नॉट ऑन रडार है ना, जिसकी बात नहीं हुई है उसके बारे में आपको बताना है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर है? चलो अब क्या करेंगे, एक पैराजम्बल देखेंगे जल्दी से। तो this is the parajumble for you. देखो इसको, आपको दो मिनट देता हूं मैं, अब इसको सॉल्व करके देखो, ठीक है।
ठीक है, जमा कुछ हाथ में करे, ठीक है। अगर नहीं हुआ होगा तो पॉज कर लो यहाँ पे और अपना कर लो, फिर उसके बाद रिज्यूम कर लेना, ठीक है। अगर हुआ होगा तो देखो, देखो अगर इसको सॉल्व करना है तो पहले क्या करो, पहले <clears throat> नज़र डालो, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, पहले नज़र डाल लो कि कौन सा क्या क्या आप कर सकते हो। सबसे पहले दिस हैज लेड, इससे शुरुआत नहीं हो सकती, मुश्किल है शुरुआत होना। क्लाइमेट चेंज से हो सकती है, climate change and global warming have become, इससे शुरुआत हो सकती है। तो क्या है ये, climate change and global warming have become critical issues affecting the planet, ठीक है, ये क्रिटिकल इश्यूज है, प्लैनेट को अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, इससे शुरुआत हो सकती है, है ना। Governments and organisations world wide are now focusing on reducing carbon emission, इससे हो सकती थी पर लग नहीं रहा है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज और global warming they are related to carbon emission, यानी sorry carbon emission is related to climate change, carbon emission की वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है। तो मेजर टॉपिक मुद्दा ये लग रहा है, ये नहीं लग रहा। तो अगर शुरुआत होगी इन दोनों में से चूज करना है तो ये हो सकता है, ठीक है, ये हो सकता है, नीचे के तीनों नहीं हो सकते, नजर डालने के बाद ऐसा लग रहा है। क्यों? क्योंकि शुरुआत ही देखो एज अ रिजल्ट से शुरुआत होना बहुत मुश्किल है। द कंसीक्वेंसेस, कंसीक्वेंसेस का मतलब होता है परिणाम, तो परिणाम तो बाद में आएंगे, पहले नहीं आ सकते, और हाउएवर से तो बिल्कुल ही नहीं हो सकती, है ना। तो इन दोनों में से एक ही सेंटेंस ये लग रहा है जिससे शुरुआत होगी पहले। तो climate change and global warming have become critical issues affecting the planet, ये सेंटेंस भी पढ़ लिया। Governments and organisation world wide are now focusing on reducing carbon emission. अब एक तो पक्का है कि ये सी वाला सेंटेंस बी से नीचे आएगा, मैं इसको कुछ दूरी पे सी को लिख लेता हूँ, बाद में देखेंगे इसको कहाँ एडजस्ट करना है, ठीक। तो शायद ऊपर नीचे थोड़ा सा करना पड़े, डिस्टेंस के हिसाब से अपन यहाँ लिख लेते हैं, डिफरेंस डिस्टेंस चाहिए। नाउ।
ये दो सेंटेंस पढ़ लिए, <clears throat> डी पढ़ेंगे अभी, सॉरी मैं ए पढ़ने का रह गया मेरा। This has led to rise in demand for renewable energy renewable energy sources and sustainable alternatives. इसकी वजह से रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेस में डिमांड बढ़ी है, इसकी वजह से दिस हैज लेड टू। तो ऐसा क्या हुआ कि जिससे एनर्जी सोर्सेस की डिमांड बढ़ी, वो अपने को देखना पड़ेगा कहीं तो भी, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखो, दिस हैज लेड टू को ध्यान में रखना। नेक्स्ट डी में क्या बोला है, as a result there is increasing investment in clean energy technologies. इसकी वजह से, इसकी वजह से investment in clean energy technologies बढ़ी है, वो देखना पड़ेगा। तो ये जो सेंटेंस है डी वाला, ये ए से रिलेटेड लग रहा है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली ये ए और डी आर रिलेटेड ऐसा लग रहा है, ये दो सेंटेंस है, लेकिन देखेंगे बाद में। Next E, the consequences of ignoring these environmental issues. अब देखो प्रोनाउंस पे बहुत ध्यान दो, दीज एनवायरमेंटल इश्यूज। अब एनवायरमेंटल इश्यूज हमने ऊपर के कौन से सेंटेंस में देखे थे, ये इसमें बी में कौन से एनवायरमेंटल इश्यूज, क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग, इसके बारे में बात हो रही है। देखो यहाँ पे ई में द कंसिक्वेंसेस, इसके जो परिणाम होंगे क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के, इग्नोरिंग दीज एनवायरमेंटल इश्यूज, अगर इनको इग्नोर किया तो क्या होंगे, आर डायर, सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, including rising sea levels and extreme weather events. Sea level बढ़ेगी, वेदर इवेंट्स एक्सट्रीम हो जाएंगे, ये सारा होगा। मतलब ये जो ई वाला सेंटेंस है ये आपका बी वाले सेंटेंस से रिलेटेड है, तो इसको बी के बाद यहाँ पे डाल देंगे। बीच में एडजस्टमेंट के लिए स्कोप रखा है अगर ज़रूरत पड़ी तो। वैसे लग तो नहीं रहा है, ऐसा लग रहा है ये दोनों सेंटेंसेस आर कनेक्टेड। नेक्स्ट, अब देखो <clears throat> हाँ क्या बोला है, the consequences of ignoring these environmental issues are dire, including rising sea levels and extreme weather events. अब ऐसा हो सकता है इसकी वजह से, शायद इसकी वजह से governments and organisations world wide are now focusing on reducing carbon emission. अब ये सी जो है ये ई के बाद आता हुआ लग रहा है, लग रहा है, देखेंगे अभी, ठीक है। नेक्स्ट एफ में क्या बोला है, और अगर ये सी लग रहा है तो देखो अभी क्या बोला है, हाँ, governments and organisations world wide are now focusing on reducing carbon emission, carbon emission कम करना है। इसकी वजह से क्या हुआ, this has led to a rise in demand for renewable energy sources. इसलिए फिर रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस की डिमांड बढ़ी है। मतलब सी के बाद में आपका ए आएगा और फिर जैसे कहा था ए के बाद ये डी लग रहा है, और इसकी वजह से as a result there is increasing investment in clean energy technologies. और इसलिए क्लीन एनर्जी की जो टेक्नोलॉजीज है उसमें क्या हो रहा है, इंक्रीजिंग इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो रही है। तो डी वाला सेंटेंस कहाँ है आपका, ए के बाद में, तो ये ऐसा आएगा।
एफ वाले को कहाँ एडजस्ट करना है अभी देखेंगे। हाउएवर, एक तो हाउएवर आ गया, मतलब समझ लो कुछ तो भी जो यहाँ सारा दिया है उससे उल्टा है। वैसे यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था जहाँ कुछ, जहाँ से कुछ उल्टा अपने को करना था, ये देखेंगे। लेकिन however the transition to green energy, तो यहाँ तो ट्रांजिशन हो रहा है ग्रीन एनर्जी का। However the transition of green energy requires significant policy changes and technological advancement. तो ये सेंटेंस ऊपर कहीं लगते हुए नजर नहीं आ रहा, ये सेंटेंस लगेगा आपका लास्ट में, क्योंकि यहाँ क्या बोला है, हाउएवर, लेकिन है ना, ये ट्रांजिशन को समय लगेगा, policy advancement, sorry policy changes लगेंगे, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट लगेंगे, ये सारे लगेंगे। तो this will be your sequence, ये, ये आपका सीक्वेंस रहेगा B E C A D F, ठीक, क्लियर। चलो तो अभी आज यहीं रुकेंगे। कमेंट बॉक्स में आपको आंसर्स देने हैं, है ना, क्लोज टेस्ट के भी और जो Editorial के बाद हमने, अगर आपको कुछ और चेंजेस इसमें चाहिए या नई चीज़ें चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में पक्का बताया करो, ठीक। Thank you very.